सावन का महिना भगवान शिव को बहुत पिरिये हैं इसी महिने कावडियात्रा भी शुरू होती हैं जिसमें लाखो कावडिये गंगाजल भर कर अपने गाओं के मंदिर की और पेदल चलते हैं वही गंगाजल को बहुत पवित्र माना जाता है। हर पूझा पाठ में गंगाजल पवित्र होने के साथ ही कई चमतकारिक गुड़ों से भरपूर भी होते हैं। गंगाजल के छिड़काओं से कई सारी परिशानियों से मुक्ति भी मिल जाती है। वहीं गंगाजल से जुड़े कुछ अचूक उपायों को करने से आर्थिक इस्तथी में सुधार होत है। और कर्ज की समस्या से भी मुक्ति मिलती है। तो चलिए जानते हैं गंगाजल से जुड़े चमतकारिक उपाये। लाक कोशिशों के बावजूद आपका लिया हुआ कर्ज कम नहीं हो पा रहा है। तो गंगाजल का उपाये आपके काम आ सकता है। जी हां पीतल के पात जाता है। जो लोग लंबे वक्त से बीमार चल रहे है या बार-बार बीमारी का शिकार हो जाते हैं, उनके लिए गंगाजल का उपाय अच्छा आ जाता है। इस के लिए हर अविवार और मंगलवार को पूरे घर में गंगाजल का छिड़काव करें। इस उपाय से सारे र उसमें पाच बेल पत्र डाले और इसे शिवलिंग पर अर्पित कर दें माना जाता है कि यह उपाय करने से उचित फल मिलता है बच्चों को बार-बार किसी की नजर लग जाती है तो भी गंगजल का उपाय लाबदायक है इसके लिए किसी लोटे में गंगजल लेकर उसे नज पाने के पानी में रोजाना थोड़ा सा गंगजल और चुटकी भर हल्दी मिला ले और इसके बाद उस पानी से इसनान करें मान्यता है कि 21 दिनों तक यह उपाय करने से विभा की योग बनने लगते हैं तो आपको हमारी जानकारी कैसी लगी वह हमें कॉमेंट सेक्शन में बताना और ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहें N27 भक्ति आप देख रहे हैं N27 भक्ति भक्ति ही शक्ति है